हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस O J P R D YouTube channel में एक बार फिर से। चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो के साथ। आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप कैसे अपने मोबाइल कैमरे को किस तरह से एक्सेस कर सकते हैं अपने लैपटॉप में या अपने किसी पीसी में। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो के साथ। सबसे पहले आप हमारे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि आने वाली वीडियोज़ से वीडियोज़ में काफ़ी सारी टेक्निकल चीज़ रहेंगी जो आपको बेहद पसंद आने वाली है। तो चलिए शुरुआत करते हैं कि आप कैसे अपने मोबाइल कैमरे को किस तरह से आप अपने लैपटॉप में उसको कनेक्ट कर सकते हैं, वो भी वायरलेस, किसी भी तरह का उसमें आपका केबल नहीं लगेगा, यूएसबी केबल नहीं लगेगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दें कि आपको अगर इस तरह का काम करना है या फिर आप चाहते हैं कि आप कहीं और बैठे हैं और उस चीज़ को अपना स्क्रीनिंग कर सकते हैं अपने लैपटॉप में, उसके लिए आपको करना क्या होगा, DroidCam Wireless webcam कर न करके एक नाम होगा जिसको आपको सर्च करना है गूगल Play Store में। जब आप सर्च करेंगे गूगल Play Store में तो आपको दिखेगा इस तरह से कि DroidCam Wireless Webcam, ये आपको ऐप दिखेगा, इसको आपको इंस्टॉल करना है। ये आप देख पा रहे हैं यहाँ पे। जैसे ही आप इसको इंस्टॉल करते हैं उसके बाद आपको क्या करना है मैं आपको बता रहा हूँ। उसके बाद आपको अपने लैपटॉप में भी इसको आपको डाउनलोड करना है, किसको, DroidCam client V six point zero को। ये भी आपको मिल जाएगा। जैसे ही आप लिखेंगे, आप उस जाकर, मैं आपको इसको दिखा दूं फॉर द एग्जांपल, ये मैं आप क्लिक कर दिया हूँ, ये देखिए आपको यहाँ पे ये मिल जाएगा। ऊपर लिंक भी आपका दिया गया है, ये देखिए आप लिंक बता दूँ मैं, D E V four seven A double P S dot com slash droid cam slash Windows slash. इसमें आप जाके सर्च करेंगे, आपको वहाँ से मिल जाएगा। आपको उसको लैपटॉप में भी, अपने पीसी में भी डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद आपको अपने पीसी में इसको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल के लिए आपको इंस्टॉल का बटन आएगा, इंस्टॉल कर लेना है। और उसके बाद आपको एंड्रॉयड फ़ोन में भी आपको इंस्टॉल कर लेना है। अब दोनों में इंस्टॉल हो चुका है। अब क्या करना है मैं आपको बता रहा हूँ। अब आपको अपना जो एंड्रॉयड मोबाइल है उसको ऑन करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट का बटन दिखेगा, नेक्स्ट नेक्स्ट करना है। यहाँ पे अलाउ करना है आपको अपना कैमरा। उसके बाद जैसे ही अलाउ करेंगे तो आपको यहाँ पे इस यहाँ पे आपको क्या दिखेगा, ये वाईफाई, आपको यहाँ पे आईपी एड्रेस दिखेगा, ठीक है, वाईफाई का आईपी एड्रेस दिखेगा और ये ड्रॉइड कैम का पोर्ट दिखेगा। यहाँ पे आपको सारी चीज़ दिखी है। वैसे ही आपको यहाँ पर से आईपी जो है इसका आपको यहाँ पे कॉपी करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद आपको कहाँ जाना है, अपने लैपटॉप में जाना है। लैपटॉप में आप जाएंगे तो वहाँ पे आपको यहाँ पे डिवाइस आईपी लिखा रहेगा, वहाँ पे आपको पेस्ट करना है। फिर उसके बाद आपको जाना है पोर्ट में, तो यहाँ पे पोर्ट रहेगा तो उस पोर्ट को कॉपी करना है ये ड्रॉइड कैम पोर्ट में। उसके बाद वीडियो और ऑडियो दोनों को टिक करना है क्योंकि हम यहाँ पे दोनों सुनना चाहते हैं और देखना चाहते हैं। उसके बाद आप स्टार्ट का बटन दबाएंगे। इसके लिए आपको इंटरनेट की ज़रूरत पड़ेगी, इंटरनेट आपका ऑन रहना चाहिए।
वो चाहे फिर आपके mobile phone का हो या फिर आपके लैपटॉप का हो। उसके बाद जैसे ही आप इसको स्टार्ट करेंगे तो आपको इस तरह से ये दिखना चालू हो जाएगा। तो ये देखिए आपको इस तरह से यहाँ पे शो करेगा। फिर आप इसको अपने लैपटॉप में भी इस तरह से यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये था एक आपको मेथड उसके बाद बताने के लिए, ताकि आप कैसे आप मतलब वायरलेस कनेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि वायरलेस कनेक्ट करना एक काफ़ी अच्छा चीज़ है, क्योंकि बेसिकली सब लोग वायर कनेक्ट करते हैं, तो ये वायरलेस का एक सिस्टम है। तो बहुत अच्छा लगा अगर आपको ये वीडियो तो ज़रूर कीजिए सब्सक्राइब और दीजिए लाइक और शेयर कीजिए इस वीडियो को। तब तक दीजिए मेरे को इजाज़त, मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ। बाय बाय, टेक केयर। अब अगली वीडियो में आपके लिए कुछ नया लेकर आता हूँ, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye, take care.